अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार kheer मिक्स recipe. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने ये कैसे बनाई है तो मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। सबसे पहले हम पैन लेंगे, उसके अंदर हम दूध डालेंगे। ये एक लीटर दूध के लिए है। तो पैन में हमने दूध को डाल लिया है। अब हम इसको गर्म करेंगे, इसको ढाँप देंगे ताकि ये जल्दी गर्म हो जाए, यानी कि इसमें बॉयल आ जाए। हमें दूध को अच्छे से बॉयल कर लेना है। हमने दूध को बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है। अब आप देख सकते हैं कि दूध जो है वो बॉयल होना शुरू हो चुका है। दूध में छोटे छोटे बबल्स बन रहे हैं, यानी कि अब दूध जो है वो बॉयल होना स्टार्ट हो गया है। हमें इसे बहुत अच्छे से बॉयल करना है, दूध कच्चा नहीं होना चाहिए। हम इसे चम्मच से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसके ऊपर क्रीम आ रही है जिसे मलाई भी कहते हैं, तो इसलिए हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि वो इसके अंदर मिक्स हो जाए। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और आप इसको फॉलो करके बहुत ही मज़े की टेस्टी kheer बना सकते हैं। अब आप देखेंगे जो दूध है वो बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें kheer मिक्स ऐड कर देंगे और अच्छे से चमचा चलाएंगे। इस टाइम पर आपने चम्मच जो है उसको लगातार चलाना है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है। आपने चम्मच को चलाते रहना है ताकि जो kheer मिक्स है वो अच्छे तरीके से दूध में मिक्स हो जाए। बहुत ही जल्दी और बहुत ही कम टाइम में ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं आप लोग। आप देख सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो kheer है वो थिक होना स्टार्ट हो गई है। आपने इसको अच्छे तरीके से पकाना है ताकि ये थिक हो जाए, ये लिक्विड फॉर्म में बिल्कुल ना हो, इसलिए आपने लगातार चम्मच भी साथ साथ चलाते रहना है।
अब आप देख सकते हैं कि जो kheer है वो अच्छे तरीके से पक चुकी है, यानी कि ये अब लिक्विड फॉर्म में बिल्कुल नहीं है, ये थिक हो चुकी है। अब हम kheer को डिश आउट कर लेंगे। देखें कितनी प्यारी और ब्यूटीफुल लग रही है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।